Press the bell icon on the YouTube app and never miss an.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक जबरदस्त और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि पाकिस्तान में अब कुछ ही दिनों में प्रधानमंत्री बदलने वाला है। तो जाने से पहले शहबाज शरीफ ने भारत और मोदी जी के आगे गुहार लगाई है कि अब तो कम से कम हमारे साथ ट्रेड कर लो और मेरा फोन उठा लो। पर हमेशा की तरह जैसे मोदी जी इमरान खान को इग्नोर किया करते थे, उसी तरह शहबाज शरीफ का फोन उठाने से मना कर दिया। तो इसी मुद्दे पे आज देखेंगे आप पाकिस्तानी पत्रकार कमर चीमा को, उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी हम सबकी चहेती Arzoo kazmi जी। तो ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।
पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने आज भारत को एक दफ़ा फिर ऑफ़र कर दी है कि आएँ, बात करें, मुज़ाकरात करें। आ, ये ऑफ़र्स वो बहुत ज़्यादा कर चुके हैं जब से वज़ीर आज़म बने हैं भारत को। आपको क्या लगता है कि नरेंद्र मोदी साहब क्यों जवाब नहीं देते? आ, इंडिया क्यों रेडी नहीं है? आप you are an avid follower of India और आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स, साउथ एशियन पॉलिटिक्स को देखती रहती हैं। क्या वजह है शहबाज शरीफ साहब को क्या आ, क्यों इंडियन सरकार जवाब नहीं देती और क्यों उनको वो इस ऑफर को सीरियस नहीं ले रही?
सबसे पहले तो सर आप जानते हैं कि ये सरकार जो है वो सिर्फ छः दिन की रह गई है और अभी छः दिन के बाद जो है इनकी गवर्नमेंट जो है वो वैसे भी ख़त्म होने वाली है शहबाज शरीफ साहब की, और उससे पहले भी जब से ये गवर्नमेंट आई है किसी ने भी इसको सीरियसली नहीं लिया है। वैसे तो खैर बाकी गवर्नमेंट्स को भी कोई नहीं लेता, लेकिन इनको तो बिल्कुल ही नहीं लिया। तो शायद एक रीज़न ये भी होगा। उसके बाद ये कि अगर इलेक्शंस होते हैं, जो कि बार बार कहा जा रहा है कि डिले हो जाएंगे, जो कि होने तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर जब भी इलेक्शंस हो जाएंगे और जो नई गवर्नमेंट आएगी जिसमें काफ़ी चांसेस हैं कि नवाज शरीफ साहब आएंगे एज अ प्राइम मिनिस्टर, तो फिर एक जब पक्की गवर्नमेंट आएगी, या पक्की से मेरा मतलब है एक, एक प्रॉपर गवर्नमेंट आएगी, उसके बाद ही शायद भारत या कोई भी दूसरी कंट्री जो है वो बात करने को तैयार हो, हाँ कहे या ना कहे। अभी आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि शहबाज शरीफ साहब की क्या हैसियत है और कितनी पावर है उनके हाथ में, और दूसरा ये कि वो छः दिन रह गए हैं तो अब वो ये बात कर रहे हैं। उनको तो ये बात जब वो आए थे पहले दूसरे दिन में ही कर लेनी चाहिए थी। अब छः दिन में वो ऐसा क्या करिश्मा दिखाएंगे जिसमें, या चमत्कार दिखाएंगे जिसमें कि सब कुछ ठीक हो जाए। जो नई गवर्नमेंट आएगी और अगर वो पाँच साल निकालती है या नहीं निकालती, लेकिन फिर भी जाहिर है वो स्टैब्लिशमेंट की फेवरेट होगी और फॉर द टाइम बीइंग हम कह सकते हैं कि जब उनको लाया जाएगा तो वो अगर ये बात करते हैं उसके बाद हो सकता है कि इंडिया की तरफ से कोई रिस्पॉन्स आए। वैसे तो आपने देखा होगा कि उनके पार्लियामेंट में भी ये बात कुछ दिन पहले कही गई थी कि पाकिस्तान के साथ जो है वो ट्रेड होनी चाहिए या पाकिस्तान के साथ जो है वो इकोनॉमी पे बातचीत होनी चाहिए। खैर वहाँ भी उन्होंने डिसाइड नहीं किया, लेकिन ये डिबेट ज़रूर उनके यहाँ चल रही थी। बाकी जो हमारी गलतियाँ हैं, जो हम करते रहे हरकतें हर थोड़े दिन के बाद, तो भारत वो इतनी जल्दी भूल तो नहीं जाएगा सर।
क्या गलतियाँ हमने कर दी हैं मैडम? अ, अ, आपको याद होगा कि जब प्राइम मिनिस्टर मोदी अ, दोबारा इलेक्शन में आ रहे थे 2019 में, तो उन्होंने इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन करते हुए अ, पाकिस्तान के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक की थी। तो अ, उसका रिस्पांस में पाकिस्तान की सरकार ने जवाब दिया और अ, बड़ा मेजर्ड कैलकुलेटेड जवाब दिया और एस्केलेशन भी नहीं की, बल्कि उसके रिस- बा- बात को डी एस्केलेट किया हालात को और इवन के इंडिया का जो पायलट था वो भी वापस कर दिया। तो आप कह रही हैं कि हरकतें, तो हरकत आपको ये नहीं लगता कि जो पाकिस्तान की हुकूमत है, जो कि यही यही इसी असम्बली की बात कर रहे हैं, अगर फॉर एग्जांपल यही असम्बली पावर में थी उस वक्त जो अभी ख़त्म हो रही है, जब प्राइम मिनिस्टर मोदी अ, ने अपनी एयरफोर्स को कहा कि स्ट्राइक करें पाकिस्तान के अंदर। सो आपको क्या लगता है, क्या ऐसा अ, जो है वो अ, पाकिस्तान डी एस्केलेट करे लेकिन हरकतें पाकिस्तान ही करे? What do you make of this?
नहीं सर, पाकिस्तान की अब आप ना माने तो और बात है सर, ये तो मतलब आपकी पुरानी आदत है सर, आप यहाँ के आप तो बड़े-बड़े टीवी चैनल्स पे जाके एकदम इनकार कर देते हैं और यकीनन इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए कि आप सबके मुँह पे बैठ के कहें नहीं ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं। और सर इसके लिए मैं आपको अ, 21 तोपों की सलामी देती हूँ।
नहीं नहीं नहीं, क्या नहीं हुआ, क्या नहीं हुआ?
देखिए मैं वही बताने लगी हूँ सर, कितनी बार हमारे यहाँ से अ, जो कश्मीर साइट है वहाँ से कितनी बार लोग पकड़े गए हैं अ, वहाँ इंडिया में जाते हुए। अभी रिसेंटली छोड़ दीजिए उन लोगों को, रिसेंटली हमारा एक ड्रोन जो था वो उधर वाघा बॉर्डर के पास ही चकरा के गिर गया था जिसमें ड्रग्स थी। कितनी बार वो लोग कह चुके हैं कि जी आपके यहाँ से हथियार आते हैं, आपके यहाँ से ड्रग्स आती हैं, और उसका सबूत भी अभी हमें मिल गया कि वहाँ पर जो आपने हामिद मीर साहब का शो भी देखा होगा, तो वो बात कर रहे हैं आ, किसी मिनिस्टर से, और उन्होंने कहा कि हाँ जी यहाँ से ड्रोन्स जो हैं वो भी जाते हैं, हथियार भी जाते हैं, ड्रग्स भी जाती हैं। फिर मुंबई अटैक को ले लीजिए, चाहे पुलवामा को ले लीजिए, उड़ी को ले लीजिए, कितने ही ऐसे आ, जो हम लोगों ने सो कॉल्ड एडवेंचर करने की कोशिश की कारगिल समेत, और उसके बाद जाहिर है आपके ख्याल से कि दूसरी तरफ के लोग जो हैं आ, वो किसी किस्म का रिएक्शन नहीं करेंगे, वो हमें कुछ नहीं कहेंगे। हाँ उनका पायलट पकड़ लिया और उसके बाद जिस तरह से छोड़ना पड़ा वो भी हम जानते हैं। अगर इतने ही हम सही थे, इतना ही हमने ठीक तरीके से उसको अरेस्ट किया था और वो गलती पे थे, तो इतनी जल्दी क्यों छोड़ दिया? रखते ना दो चार दिन। यहाँ पे तो ये तक कहा जा रहा था कि टांगे कांप रही थी और पता नहीं क्या कुछ हो रहा था। तो ये तो हमारी हालत है। और उसके बाद बार बार जाकर हम ही वहाँ पे शरारत करते रहे, हमारे ही लोग करते रहे।
और बाकायदा कहते भी रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो मुल्क के अंदर बैठे हुए हैं और यहाँ से उल्टी सीधी स्टेटमेंट भी देते रहे हैं, जिसमें रिलीजियस पार्टीज के लोग भी हैं और पॉलिटिकल पार्टी के लोग भी हैं। इन्हें कुछ और तो आता नहीं है, बस ये जाकर स्टेटमेंट देना होता है, इन्होंने उल्टा सीधा वो देते हैं, यूनाइटेड नेशन तक पहुंच जाते हैं। अभी जो बिलावल भुट्टो गए थे वहां पर, जो आपने देखा एससीओ की मीटिंग में, तो उधर भी वो एक जिस तरह का माहौल क्रिएट करके आए, तो वो ऐसा ऐसे लोग तो नहीं लग रहे थे जो जरूरतमंद हैं या जो मुसीबत में हैं और उनको जरूरत है, जो कि हर बार लोग कहते हैं, पाकिस्तान के भी लोग कहते हैं कि इंडिया के साथ टर्म्स बेहतर होने चाहिए, लेकिन हमारे लीडर जब उठते हैं कोई उल्टा सीधा स्टेटमेंट दे के आते हैं। वैसे एक चीज इन सब में कॉमन है, जब ये जाने लगते हैं या चले जाते हैं उसके बाद ये ये भी कहते हैं कि भारत से दोस्ती होनी चाहिए, भारत से टर्म्स अच्छे होने चाहिए, भारत की तारीफें शुरू कर देते हैं। इमरान खान ने भी यही किया और अभी शहबाज शरीफ साहब भी जब सिर्फ छह दिन रह गए कि वो अपना बैग पैक करें और घर को रवाना हो, उससे पहले जो है वो भी इसी किस्म की स्टेटमेंट दे रहे हैं। अब कितनी ही गलतियां बार बार बताई जा चुकी हैं हमारी तरफ से जो हुई हैं, लेकिन उसके बाद भी अगर हम कहें नहीं हमने कुछ नहीं किया, तो बस इस पे तो सर सिर्फ अफसोस ही किया जा सकता है।
मैडम, आपने बात की कि वो शहबाज शरीफ साहब अभी जा रहे हैं, इससे पहले भी शहबाज शरीफ साहब, अगर आपको याद हो, बिलावल भुट्टो साहब गए इंडिया, एक अच्छे तरीके से डायलॉग हुआ, एससीओ की कॉन्फ्रेंस ऑनलाइन हो गई, वरना शायद हमारे वज़ीर आज़म जाते। तो रिसेंटली शहबाज शरीफ ने यूएई में भी कहा था कि हम भारत से बात करना चाहते, तो पाकिस्तान तो कॉन्टीन्यूसली कह रहा है। आप जब ये कहते हैं कि ड्रग्स और ड्रोन्स एंड सारा कुछ, तो ये जो स्टेट्स होती हैं जिनके दरमियान मिसट्रस्ट होता है, तो इसमें तो ज़ाहिर बात है दोनों मुल्क कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं। ये तो नहीं है कि जी एक का वर्जन हंड्रेड परसेंट ठीक है, दूसरे का वर्जन हंड्रेड परसेंट ख़राब है। तो आपको नहीं लगता कि अगर वो कह रहे हैं ड्रग्स आ रही हैं, ड्रोन आ रहे हैं, तो वो ये जो ये जो बात है ड्रग्स एंड ड्रोन्स की, ये फर्दर चीज़ों को ख़राब करने के लिए कही जा रही है, माहौल को ख़राब करने के लिए कही जा रही है। अदरवाइज़ तो आ, मेरा नहीं ख्याल जितना मिलिटराइज्ड बॉर्डर है इंडिया और पाकिस्तान का, ये ड्रग्स एंड ड्रोन्स चल सकते हैं। आपको क्या लगता है, आपको लगता है कि भारत की सरकार इसमें हंड्रेड परसेंट सच बोल रही है इस चीज़ में?
सर, हामिद मीर साहब का शो है, उसमें उन्होंने एक मिनिस्टर साहब से बात की और वो बिल्कुल इस बात का इकरार कर रहे हैं कि बिल्कुल यहाँ से ड्रोन जाते हैं ड्रग्स लेके भी और हथियार लेकर भी। अभी एक मैंने आपको बताया कि वाघा बॉर्डर के करीब एक हमारे ही इलाके में एक ड्रोन गिरा है जिसमें कि पता नहीं छह किलो शायद या आठ किलो ऐसे कुछ बताया जा रहा था, ड्रग्स थी, और वो जाहिर है वाघा बॉर्डर के करीब गिरा है तो वो भारत ही जा रहा होगा ना, वो कहीं और अमेरिका तो जाने से रहा। लेकिन ये कि ये चीजें तो होती रही हैं हमारे यहाँ से, वो कह कह के बेचारे थक गए हैं, वो कितनी बार उन्होंने जो है वो सबूत भी दिए हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारे यहाँ से कोई ऐसी बात नहीं की जाती कि जिससे माहौल सही हो।
सिर्फ ये कह देने से कि हम बात करना चाहते हैं, कौन बात करेगा? जब तक आप कोई ऐसी चीज़ नहीं करेंगे जिससे ये पता लगे कि आपके यहाँ से उनकी कंट्री में कोई गड़बड़ नहीं की जा रही। आपके यहाँ से जिन लोगों को वो कह रहे हैं बार-बार, चाहे वो हाफिज़ सईद हो, चाहे वो मसूद अज़हर हो या अ, दाऊद इब्राहिम हो अ, क्या आपने उनके ऊपर कोई एक्शन किया है? आप उनको रोक रहे हैं या कुछ कर रहे हैं? मतलब आप एफएटीएफ वालों को तो उल्लू बना सकते हैं, बिल्कुल उनको आप बिल्कुल टोपी ड्रामा कर सकते हैं उनके साथ, लेकिन आप भारतीयों के साथ नहीं कर सकते। उसकी एक रीज़न ये है कि हम वहीं से तो यहाँ आए हैं, उसी में मतलब उसी कंट्री का तो एक हिस्सा थे हम। तो वो हमें जितना अच्छा पहचानते हैं ना कि हम कहाँ पे टोपी पहना रहे हैं, कहाँ पे हम वैसे ही फ़िज़ूल में बोल रहे हैं और यही बात हमारे यहाँ है, हम भी उन्हें बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं। तो इसलिए वहाँ जाके हमारा ड्रामा जो होता है ना वो फ़ेल हो जाता है और वो इसीलिए इस इस किस्म की बातें वो लोग करते हैं।
लेकिन मैडम आपको नहीं लगता कि बिलावल जब गए थे तो वो भी एक अपॉर्चुनिटी थी? अभी फॉर एग्जांपल हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि देखें दोनों मुल्क न्यूक्लियर पावर्स हैं तो हमें इकोनॉमिक कंपटीशन करना चाहिए। जैसे कि मोदी साहब भी कहते थे कि आए गुर्बत के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ें, तो शहबाज शरीफ या हमारी हुकूमत भी यही कह रही है। आप कह रही हैं हाफिज़, मसूद, दाऊद ये सारे तो जेलों में हैं या कोई भागे हुए हैं, इनके ऊपर तो केसेस चल रहे हैं। तो जब बिलावल जाते हैं तो आपको नहीं लगता कि भारत ने एक अपॉर्चुनिटी ज़ाया कर दी बिलावल से बात करने की डॉक्टर जयशंकर साहब ने? एंड प्लस जब शहबाज शरीफ कहते हैं कि न्यूक्लियर पावर हैं तो तो हम कहीं मिसकैलकुलेट ना कर बैठें, तो आपको नहीं लगता कि इन चीज़ों को अहमियत देनी चाहिए? जब जाएं तो इंडिया बात नहीं करता, मैसेज भेजें तो वो बात नहीं करता, तो आप आप स्टिल ये समझती हैं कि पाकिस्तान एग्रेसर है?
बिल्कुल ऐसा ही है सर और जहाँ तक न्यूक्लियर एसेट्स की बात है तो बस वो न्यूक्लियर एसेट्स लेके पूरी दुनिया में निकल जाए पाकिस्तान और बस वो जैसे कहते हैं ना पकौड़े ले लो, पकौड़े ले लो, उस किस्म का कोई मेरा ख़्याल है कोई स्टॉल लगा लें तो बेहतर होगा इसलिए कि ये न्यूक्लियर एसेट जो है वो और तो किसी काम के हैं नहीं। वो जो भुट्टो साहब कहते थे कि हम घास खाएँगे लेकिन एटम बम बनाएँगे तो बिल्कुल आजकल हम घास ही खा रहे हैं। लेकिन साथ-साथ जो बिलावल साहब गए थे, तो बिलावल ने जब पहुँचे वहाँ पे हमारे फॉरेन मिनिस्टर उससे पहले जो कुछ स्टेटमेंट्स उन्होंने दी थी उनके प्राइम मिनिस्टर के बारे में, जो कि आप भी जानते हैं कि सही ज़बान नहीं थी और डिप्लोमैटिक लैंग्वेज नहीं थी और इस बात को ना सिर्फ भारत में बल्कि पाकिस्तान में भी बहुत से लोगों ने कहा कि नहीं होना चाहिए था। ठीक है, आपको उनकी पॉलिसीज़ से इख्तिलाफ़ हो सकता है, उनकी बातें आपको सही नहीं लग सकती, लेकिन फिर भी बात करते हुए एक फॉरेन मिनिस्टर की लैंग्वेज और किसी और की लैंग्वेज में जो है वो थोड़ा फ़र्क होना चाहिए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया था। उसके फ़ौरन बाद कुछ ही टाइम के बाद वो भारत गए थे। तो ज़ाहिर है वो सारी बातें लोगों को याद थी और जिस तरीके से उन्हें वेलकम किया गया मेरे ख़्याल है वो यही डिज़र्व करते थे। उन्होंने हरगिज़ उनको हार फूल नहीं पहनाने थे, ना ही किसी ने उनको गले लगाना था। तो वो एक
तो मैडम ये तो ये तो भारत की सरकार भी फिर ये तो फिर देखिए जो स्टेट्समैन होते हैं उनका तो काम होता है रास्ते ढूंढना। अगर बिलावल ने मोदी साहब के लिए अल्फाज इस्तेमाल किए तो डॉक्टर जयशंकर ने भी तो कहा कि बिलावल जो हैं, he is spokesperson of a terrorist country और टेररिस्ट स्टेट। तो आपको नहीं लगता कि ये भी डॉक्टर जयशंकर ने एक पूरी पूरी 25 करोड़ अवाम के बारे में ये जो बात की है, अब वो भी तो गलत बात है ना। आपको नहीं लगता कि माहौल बनाने के लिए दोनों लोगों को एक कदम आगे आना चाहिए? बिलावल को भी उन चीज़ों पे ओवरकम करना चाहिए, अपने मुल्क का बयान देना चाहिए जहाँ पे इंडिया समझता है कि जो वीक पॉइंट्स हैं या जहाँ पे जो जो इंडिया इश्यूज को हाईलाइट करता है। और अगर पाकिस्तान की तरफ से बातें की जा रही हैं तो उनको भी ऐसे नहीं बोलना चाहिए था बिलावल को। आपको नहीं लगता कि उन्होंने भी ज्यादती की?
सर देखिए, डॉक्टर जयशंकर के साथ बिलावल भुट्टो जरदारी का तो कंपैरिजन कोई बनता नहीं है, वो उनसे बहुत जूनियर है और पहली बार जो है वो फॉरेन मिनिस्टर बने और वो भी अपनी काबिलियत की वजह से नहीं, अपने ख़ानदान की वजह से बने। जो हमारे यहाँ सिस्टम चलता है कि पर्ची सिस्टम हो गया, ख़ानदानी हो गए, कि चाहे भुट्टो हो या शरीफ हो या कोई हो, तो वो तो बन ही जाते हैं। तो उसमें उनका अपना कोई कमाल नहीं है कि बिलावल को कोई काम आता था या पहले एक्सपीरियंस थे। उनके मुकाबले में डॉक्टर जयशंकर को अगर खड़ा करना मेरे ख्याल है बहुत ज़्यादती होगी। और जो ज़बान उससे पहले बिलावल भुट्टो ने इस्तेमाल की थी तो मेरे ख्याल है उसका रिएक्शन था जो डॉक्टर जयशंकर ने कहा, और उस पर पाकिस्तान जो है वो इनकार भी कर सकता है, लेकिन उसके लिए आपको साबित भी तो करना होगा कि वो गलत कह रहे हैं। आपके यहाँ जैसे मैंने पहले कई नाम गिनवाए, इसके अलावा बेशुमार नाम है। तो जो इमरान खान भी कहते रहे हैं कि यहाँ पे हर टेररिस्ट जिसका नाम कह दिया जाता है, एक बार दुनिया में बात हो जाती है कि ये टेररिस्ट है, वो आखिर पाकिस्तान से क्यों निकलता है? ये भी एक एक बहुत बड़ा सवाल है। चाहे वो उसामा बिन लादेन हो, चाहे बाकी के ये जितने भी हैं, तो ये सब पाए तो यहीं जाते हैं। तो अगर उन्होंने ऐसा कहा है तो अगर तो उन्होंने गलत कहा है तो उसमें बुरा मनाने की ज़रूरत नहीं। ठीक है, उन्होंने रिएक्शन में बात की है, नहीं करनी चाहिए थी। मैं ये नहीं, हरगिज़ ये नहीं कह रही कि उन्हें ऐसा कहना चाहिए था, लेकिन फिर भी आप अगर, और अगर वो सही कह रहे हैं तो फिर इसका मतलब है आप अपने यहाँ चेक करें और देख लें कि आपके यहाँ कौन है। टीएलपी यहाँ पर है, टीटीपी यहाँ पर है, दाइश यहाँ पर है, कौन कौन से, एक लंबी लिस्ट है आप जानते हैं टेररिस्ट ग्रुप्स की जो पाकिस्तान में पाए जाते हैं, चाहे वो टीएलपी, और फिर हमारे यहाँ उनको इलेक्शन लड़ने की भी इजाजत होती है और उसके बाद वो आ जाते हैं पावर में भी बहुत बार हमने देखा उन लोगों को। तो ये सब कुछ तो चल ही रहा है। वो और बात है कि आप एफएटीएफ से निकल आए तो हमने सोचा जी वो तो हम पहले भी दो एक बार निकल कर आए एफएटीएफ में, फर्स्ट फर्स्ट टाइम तो हम नहीं गए थे, ना ही पहली बार बाहर निकले। तो अगर भारत ये कह रहा है कि जी आप अपने यहाँ टेररिज्म को रोकें, खत्म करें, फिर हम बात करेंगे, ये बात तो उन्होंने बहुत बार कही है, लेकिन हमारे यहाँ तो उसके ऊपर कोई किस्म का कुछ तआवुन नहीं हो रहा, कोई बात नहीं की जा रही। अभी भी आप देखें बाजौर में जो कुछ हुआ उसके बाद अफगानिस्तान से कहा जा रहा है कि जी आप कंट्रोल करें, मतलब।
बनाया हमने, रखा हमने, पाला हमने, लोगों को दूसरों के लिए इस्तेमाल हमने किया, अब हम कह रहे हैं अफगानिस्तान से जी तुम संभालो, अफगानिस्तान कह रहे हैं आपको देखिए, क्योंकि ये टीटीपी जो है, ये ये सारे ग्रुप जो हैं इनको आखिर पाकिस्तानी तो कर रहा था नहीं, ये कौन थे ये? ये जनरल फैज़ हमीद और ये सब जाके जो वहाँ पे कहवा पी रहे थे और बड़ा खुश हो रहे थे, तो आज वही हम भुगत रहे हैं। तो हमें सिर्फ भारत तो नहीं कह रहा सर, अकेले भारत ने तो हमें नहीं कहा कि हमारे यहाँ टेररिज्म है या हम टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं, ये तो सभी कह रहे हैं, तो क्या सब झूठे हैं?
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और इस वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी के जवाब आपको बहुत ही जबरदस्त लगे होंगे। वेल, चीमा साहब, मुझे लगता है अब आपको Arzoo kazmi जी ने बहुत ही अच्छे तरीके से समझा दिया है कि भारत आपको मुंह क्यों नहीं लगाता। भारत पाकिस्तान से बात इसलिए नहीं करता क्योंकि सबसे पहले तो किसी देश को यही पता नहीं होता कि पाकिस्तान में बात किसी की जाए, आईएसआई से या पाकिस्तानी आर्मी से या आपके प्रधानमंत्री से। और दूसरी ओर आपने कहा कि भारत और पाकिस्तान को ट्रेड रिलेशंस कर लेने चाहिए, स्टार्ट करने चाहिए। वेल, सबसे पहली बात तो ये, भारत को इतनी जरूरत नहीं है ट्रेड की जितनी पाकिस्तान को जरूरत है। तो तड़प आप रहे हैं, भारत को कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। आपकी मजबूरी है भारत से बात करना और भारत से ट्रेड करना, इसलिए भारत के प्रधानमंत्री जो है वो आपका फोन नहीं उठाते। और एक बात आपने कही कि भारत ने जो सर्जिकल स्ट्राइक की वो इंटरनेशनल लॉ के वायलेशन थे, वो बिल्कुल वायलेशन नहीं थे। शायद उससे पहले आप भूल रहे हैं कि आपने पुलवामा किया था, भारत ने रिटेलिएट करते हुए पुलवामा का जवाब दिया था और भारत का वो पूरा हक है सोवरेनिटी को अपना बचाने का कि वो भारत अपने लिए, अपनी सुरक्षा के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए इंटरनेशनल बॉर्डर को पार कर सकता है और पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा सकता है। और आपने बात की अभिनंदन की, आपने अभिनंदन को चाय पिला के वापस नहीं किया था, आपने मजबूरी में और डर में वापस किया था। वहां पे आपके पार्लियामेंट में यह बयान है कि उस दिन रात को पूरे कराची की बत्तियां जो है वो बंद कर दी गई थी। अगर वो बत्तियां बंद नहीं होती तो सबको ये डर था कि इंडियन एयरफोर्स आएगी और जब अटैक होगा तो पूरे पाकिस्तान का जो नक्शा है वो दुनिया से मिट जाएगा। और बात रही ड्रोन और ड्रग्स की, ये आपके हर पॉलिटिशियन ने एक्सेप्ट किया है टीवी पे आके कि पाकिस्तान जो है वो ड्रग्स भेज रहा है भारत में ड्रोन के जरिए। और ना सिर्फ ड्रोन और ड्रग्स की बात करें, मुशर्रफ से लेके नवाज शरीफ और आपके पाकिस्तानी जनरल सब ये मान चुके हैं कि इवन करगिल जैसा युद्ध था वो भी पाकिस्तान ने शुरुआत की थी और भारत ने उसका मुंह तोड़ जवाब दिया था। वो तो आपको याद ही होगा ना चीमा साहब। और ये सब बुजदिली करने के बाद भी आप भारत को धमकियां देते हो। आपका वो डेढ़ करोड़ का जो मंत्री है शेख रशीद, जो अब किसी बिल में जाके घुस गया है, वो भारत को धमकियां देता था पाव पाव किलो न्यूक्लियर टैक्टिक बॉम्ब्स की और कहता था कि बिरला मंदिर की घंटियां कभी बजेगी नहीं और कोई हिंदू बचेगा। कहाँ गया वो पाकिस्तान का नामर्द मंत्री? अब वो मंत्री सामने क्यों नहीं आता? पाकिस्तान का तो वो हाल है कि मुंह में राम राम और बगल में छुरी। लास्ट में Arzoo kazmi जी ने बड़ी जबरदस्त बात की कि कहाँ जयशंकर साहब और कहाँ जो है तुम्हारा गंगू तेली बिलावल भुट्टो, कोई कंपैरिजन ही नहीं है। और जो बात की जयशंकर साहब ने कि पाकिस्तान को टेररिज्म कहा, तो ये बात आपको बड़ी बुरी लगी। तो ये बात दुनिया का कौन सा देश है जो नहीं कहता पाकिस्तान दुनिया का एपी सेंटर है आतंकवाद का। ये सिर्फ भारत नहीं, ये दुनिया का हर देश मानता है। सिर्फ तुम्हारा बाप चाइना तब तक तुम्हारा साथ दे रहा है जब तक उसे तुमसे मतलब है, अदरवाइज दुनिया का हर देश जो है, जितनी भी बड़ी बड़ी टेररिज्म जो तंजीम है, जो आतंकवादी संगठन है, वो पाकिस्तान से निकलते हैं। चाहे वो अलकायदा हो, टीएलपी हो, टीटीपी हो, सब पाकिस्तान, सबकी जड़ें पाकिस्तान में है। और बात कही बिलावल भुट्टो की, जब उसने मोदी जी पर अटैक किया था तो उसने ये नहीं देखा कि बिलावल भुट्टो की औकात क्या है। उसने जब कसाई कहा था भारत के प्रधानमंत्री को, जबकि भारत के प्रधानमंत्री को सुप्रीम कोर्ट जो है वो साफ साफ निर्दोष साबित कर चुकी है। आप सिर्फ भारत की बात ना करें, इवन कि अफगानिस्तान जैसा देश जहां पे तालिबान है वो भी आपसे परेशान है। मतलब तालिबान भी आपके आतंकवाद से इतना परेशान है कि तालिबान भी अब पाकिस्तान के सामने हाथ जोड़ चुका है। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो के बारे में जो भी आपके विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।